अगर आपका Airtel payment bank freeze हो जाता है तो Unfreeze कैसे करें? Unfreeze करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एयरटेल एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। Then download करने के बाद आपको एयरटेल एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अपने नंबर से लॉगिन होना है। जिस नंबर से आपका अकाउंट है उस नंबर से लॉगिन होना है। और लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा यहाँ पे बैंक अकाउंट आपका। देखिए यहाँ पे ऊपर में बैंक अकाउंट दिख जाएगा और यहाँ पे जो बैलेंस होगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर यहाँ से आपको नहीं दिखता है तो आपको यहाँ प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, इस वाले ऑप्शन पे। चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अब देख सकते हैं जिनके नाम से और यहाँ पे जिनके नाम से सिम कार्ड होगा वो यहाँ पे नाम शो हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों एक बैंक प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा आपको, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे इस तरह से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको नीड मोर हेल्प, then आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे जो इशू आप Airtel payment bank में शो हो रहा है, इसमें से कोई भी आपको जो इशू शो हो रहा होगा उस इशू पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे जो हमें इशू है वो अकाउंट फ्रीज का इशू है, अकाउंट फ्रीज हो चुका है तो यहाँ पे kyc करेंगे, री kyc करेंगे तो हमारा अकाउंट सही हो जाएगा। री kyc करने के लिए यानी हम किसी को पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहे हैं, तो यहाँ पे जो ऑप्शन सेलेक्ट होगा ये अनेबल टू ट्रांजैक्ट, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करते ही कुछ इस तरह का ऑप्शन शो हो जाएगा आपके सामने। यहाँ पे देख सकते हैं इंटर डिटेल्स है और डॉक्यूमेंट्स है। इंटर डिटेल्स में आपको कुछ लिखना है, क्या लिखना है दोस्तों चलिए मैं आपको लिख के बताता हूँ। यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको लिख लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं जो हम लिखे हैं सेम इसी तरह से आपको लिखना है अगर आपका अकाउंट फ्रीज हो चुका है तो। अगर आपका कोई और मैटर है तो यहाँ पे आप अपना मैटर यहाँ पे सोच के आप लिख सकते हैं या कस्टमर केयर से बात करके आप यहाँ पे अपना मैटर डाल सकते हैं। जो हमारा इशू है वो अकाउंट फ्रीज है तो हम अकाउंट फ्रीज है और हमारा लेन देन में प्रॉब्लम है तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पे लिख दिए हैं। अब लिखने के बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या अपलोड करना, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स में अपलोड करने के लिए आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड चाहिए। अगर आपका पैन कार्ड है तो ठीक है, नहीं तो आप सिंपली यहाँ पे सिर्फ आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं। आधार कार्ड कैसा अपलोड करना है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आधार कार्ड अपलोड आपको इस तरह से करना है। यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें हैं जो ब्लर कर रहा हूँ सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। यहाँ पे आपको आधार कार्ड का फ़ोटो कॉपी करा लेना है। फ़ोटो कॉपी कराने के बाद आधार कार्ड के जस्ट नीचे आपको एक सिग्नेचर डालना है आपका अपना। जिस तरह से बैंक में सिग्नेचर डालते हैं उस तरह से आपको आधार कार्ड के नीचे आपको सिग्नेचर डालना है और इस तरह से फ्रेश आधार कार्ड का जीरोक्स कॉपी लेना है।
इसी को आपको अपलोड करना है एयरटेल एप्लीकेशन में। तो चलिए वापस से हम एयरटेल एप्लीकेशन में आते हैं और यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे फ़ोटोज़ पे क्लिक करते आप फ़ोटो पे क्लिक करके यहाँ पे आप सिलेक्ट करिए उस फ़ोटो को। अगर आप, आपके पास और भी कोई इमेज है तो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, पैन कार्ड नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको सबमिट करना होगा, सबमिट करना है। यहाँ पे देखिए सबमिट हो रहा है, सबमिट हो चुका है। यहाँ पे हमें एस आर नंबर मिल जाएगा, जिससे कि हम कभी भी कस्टमर केयर को कॉल करके उनसे पूछ सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको रेज, रेज क्रिएट करने के बाद से आपको 24 से 48 घंटा वेट करना है। वेट करने के बाद 24 से 48 घंटा अगर आपके नहीं होता है Unfreeze, तो आप दोबारा कस्टमर केयर को कांटेक्ट कर सकते हैं, Airtel payment bank customer care को। दोस्तों उम्मीद है कि 24 से 48 घंटा में ये प्रॉब्लम कस्टमर का सही हो जाएगा।